नमस्कार, कक्षा दस, एक्सरसाइज सात पॉइंट एक, प्रश्न नंबर छः हम करने जा रहे हैं। निम्न बिंदुओं द्वारा बनने वाले चतुर्भुज का प्रकार यदि कोई है तो बताइए और अपने उत्तर के लिए कारण भी दीजिए। तो ये हमें चार बिंदु दिए गए हैं। मान लेते हैं कि यह बिंदु है ए, यह बिंदु है बी, यह बिंदु है सी और यह बिंदु है डी। तो चतुर्भुज का प्रकार निकालने के लिए जैसा हमने प्रश्न पाँच में किया था, हमें सबसे पहले चारों भुजाओं की लंबाई ज्ञात करनी होगी। तो दूरी सूत्र के अनुसार ही, दूरी सूत्र के अनुसार क्या है, दूरी बराबर root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। तो इस सूत्र के अनुसार हम दूरी ज्ञात करेंगे। आइए देखते हैं। सबसे पहले दूरी निकालेंगे ए और बी के बीच की, यानी ए बी और रूट, बच्चों ध्यान से देखना, ए और B, x two minus x one, देखिए यहाँ पर है वन माइनस, यहाँ पर एक और वन है, minus one, x two minus x one इसका whole square plus y two है ज़ीरो माइनस माइनस टू, यहाँ भी दो निशान है तो यहाँ छोटी ब्रैकेट और यहाँ बड़ी ब्रैकेट, इसका स्क्वायर रूट के अंदर। अब देखिए under root minus into minus plus one plus one हो गया टू, टू का स्क्वायर हो गया फोर। इसी प्रकार से minus into minus plus zero plus two two, two का स्क्वायर हो गया प्लस फोर, तो चार प्लस चार कितना आ गया रूट आठ। इसको आगे हल करने की ज़रूरत नहीं है। इसी प्रकार हम निकालेंगे बी और सी के बीच की दूरी, बी सी रूट, देखिए x two minus x one, x two है minus one minus one, minus one minus one का होल स्क्वायर। ये आप मेरे साथ साथ करेंगे तो आपको समझ आएगा, यदि आप केवल सुनेंगे तो आपको कुछ समझ नहीं आएगा। उसके बाद y two minus y one, y two है दो, वाई वन है ज़ीरो, यानी दो माइनस ज़ीरो का होल स्क्वायर। मैं आपको सलाह ये दूंगा कि आप ये चारों दूरियां स्वयं निकालिएगा वीडियो को रोक के, उसके बाद वीडियो के साथ चेक कीजिएगा कि जो मैंने निकाला और आपने निकाला क्या उसका आपका उत्तर सही है या नहीं है। यदि आप केवल मेरे वीडियो को सुनते रहेंगे आपको कुछ समझ नहीं आएगा बच्चों।
रूट, देखिए minus minus plus, one plus one two, two का स्क्वायर फोर और माइनस का स्क्वायर प्लस, आगे है प्लस, टू माइनस ज़ीरो है टू, टू का स्क्वायर होता है फोर, तो चार प्लस चार कितना आ गया, रूट आठ के बराबर आ गया। इसी प्रकार हम निकालेंगे सी और डी की दूरी। सी और डी की दूरी देखिए, यहाँ मैं एक फ्लावर ब्रैकेट डाल रहा हूँ, अभी बताता हूँ क्यों। देखिए minus three, X two minus X one होता है तो X two minus minus one, minus आया फार्मूले से और माइनस वन एक्स वन के साथ भी है, तो दो माइनसों को अलग करने के लिए छोटी ब्रैकेट और इन दोनों को अलग करने के लिए बड़ी ब्रैकेट और इसका स्क्वायर प्लस वाई टू है ज़ीरो माइनस वाई वन है टू, इसका स्क्वायर। आइए देखें ये किसके बराबर होगा, ऊपर लगाएंगे हम root minus three minus into minus plus minus three plus one minus three plus one minus plus minus, तीन में से वन निकाला दो, साइन बड़ी रकम का माइनस, माइनस दो का स्क्वायर। अब माइनस का स्क्वायर होता है प्लस और दो का स्क्वायर हो जाएगा चार। इसी प्रकार से यहाँ देखिए ज़ीरो माइनस टू, ज़ीरो में से दो माइनस करो तो आएगा माइनस दो, माइनस दो का स्क्वायर होगा प्लस चार, क्योंकि माइनस से माइनस कट जाएगा, तो चार प्लस चार कितना आ गया, रूट आठ आ गया। देखिए तीनों बराबर आ रहे हैं। इसी प्रकार से हम चौथी दूरी निकालेंगे ए डी, ए और डी, ये है ना A B C D, A और डी की दूरी। ठीक है बच्चों, तो फिर से एक बारी minus three X two minus minus, दो माइनस हो गए, इनको अलग करने के लिए एक छोटी ब्रैकेट और इसके लिए फिर एक बड़ी ब्रैकेट, इसका square plus Y two minus minus, Y two है ज़ीरो माइनस इसको फ्लावर ब्रैकेट, यहाँ है माइनस टू, इसका स्क्वायर फ्लावर ब्रैकेट बंद, उसका स्क्वायर, ये स्क्वायर नहीं है सॉरी, रूट के अंदर। अब ध्यान से देखिएगा बच्चों, ये देखिए माइनस इंटू माइनस हो जाएगा plus, minus three plus one, minus three plus one ऊपर भी था, माइनस थ्री प्लस वन होता है माइनस टू, माइनस टू का जब स्क्वायर करेंगे तो आ जाएगा प्लस चार, आगे है प्लस का निशान प्लस, आगे देखिए minus minus plus, zero plus दो होगा दो, दो का स्क्वायर हो जाएगा चार, तो चार प्लस चार कितना आ गया आठ। इस प्रकार हमने देखा रूट आठ, रूट आठ, रूट आठ, रूट आठ, इसका मतलब चारों भुजाएं आपस में बराबर हैं। आइए अब हम देखते हैं इसके विकर्णों की बात। तो इसके लिए मैं लिखूंगा विकर्ण एसी। ठीक है बच्चों, विकर्ण एसी की लंबाई हम देखते हैं।
ए और सी दूरी सूत्र ही लगाना है, x two minus x one, A और सी देखिए एक्स ये है माइनस वन, इसमें से माइनस कर दो माइनस वन, इनको अलग करने के लिए फ्लावर ब्रैकेट और x two minus x one का square plus y two, y two है दो माइनस वाई वन है माइनस टू, इनको अलग करने के लिए फिर से फ्लावर ब्रैकेट का स्क्वायर, ऊपर है रूट। आइए इनको हल करते हैं। Minus minus plus, minus one plus one zero, zero का स्क्वायर होता है zero, plus minus minus plus दो प्लस दो चार, चार का स्क्वायर होता है सोलह, इसका मतलब ज़ीरो प्लस सोलह कितना आ गया, रूट सोलह, और सोलह का रूट होता है चार। आइए अब हम विकर्ण देखेंगे बी डी। फिर से दूरी सूत्र x two minus x one का स्क्वायर, देखिए अब बी और डी, एक्स टू है माइनस थ्री, एक्स वन है वन, तो minus three minus one, x two minus x one का whole square plus y one, y two है ज़ीरो, वाई वन भी है ज़ीरो, यानी ज़ीरो माइनस ज़ीरो का स्क्वायर। तो देखिए माइनस थ्री माइनस वन होता है माइनस फोर, माइनस फोर का स्क्वायर होता है सिक्सटीन, प्लस ज़ीरो का स्क्वायर होता है ज़ीरो, सिक्सटीन प्लस ज़ीरो हो गया सिक्सटीन, और सोलह का रूट होता है चार। तो आपने देखा कि चारों भुजाएं आपस में बराबर हैं और दोनों विकर्ण भी आपस में बराबर हैं। इसका मतलब ए बी सी डी क्या हुआ, एक क्या हुआ एक बताओ, जिसके चारों भुजाएं भी बराबर हो और विकर्ण भी बराबर हो, वह होता है एक वर्ग। तो हम बोलेंगे चारों भुजाएं बराबर हैं, विकर्ण भी बराबर हैं, अतः ए बी सी डी एक वर्ग है।
ठीक है बच्चों, तो देखिए हमें चार भुजाएं दी गई थी, हमने दूरी सूत्र का प्रयोग करके चारों भुजाओं की लंबाई निकाली, विकर्णों की लंबाई निकाली। हमने देखा चारों भुजाएं भी बराबर हैं और विकर्ण आपस में बराबर है, और ऐसा तभी होता है जब दी गई आकृति एक वर्ग हो। इसका मतलब ए बी सी डी एक वर्ग है। आशा करता हूँ इस वीडियो के माध्यम से आपको यह प्रश्न अच्छे से समझ आया होगा। इस प्रश्नावली के बाकी प्रश्नों को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वहाँ पर बाकी प्रश्नों को भी समझिए। धन्यवाद।